पिछले वित्त वर्ष के मुकाबले इस बार देश में चना तथा राजमा के आयात में बढ़ोतरी देखी जा रही है। प्राप्त आंकड़ों के अनुसार चालू वित्त वर्ष के शुरुआती नौ महीनों में यानी अप्रैल दिसंबर 2023 के दौरान देश में चना का आयात बढ़कर एक लाख उन्नीस हजार एक सौ अड़तीस टन पर पहुंच गया, जो वर्ष 2022 के इन्हीं महीनों के आयात सत्तावन हजार छह सौ आठ टन से लगभग दोगुना ज्यादा और वर्ष 2021 की समान अवधि के आयात एक लाख उन्नीस हजार सात सौ चौंसठ टन के लगभग बराबर है। उल्लेखनीय है कि वित्त वर्ष 2022 से 23 की संपूर्ण अवधि अप्रैल से मार्च के दौरान उनसठ हजार दो सौ पचपन टन, 2021 से 22 में एक लाख चालीस हजार चार सौ छियासी टन, 2020 से 21 में एक लाख चालीस हजार नौ सौ इक्यानवे टन तथा वित्त वर्ष 2019 से 20 में एक लाख सत्रह हजार आठ सौ उनतालीस टन देसी चना का आयात किया गया था। हालांकि आमतौर पर भारत में देसी चना पर 60 प्रतिशत का बुनियादी आयात शुल्क लागू है, मगर अफ्रीका के अविकसित या अल्प विकसित देशों से इसके आयात पर सीमा शुल्क से छूट मिल जाती है। चना का आयात अप्रैल से अगस्त 2023 के दौरान काफ़ी कम हुआ, मगर सितंबर से बढ़ने लगा और अक्टूबर में यह उछलकर पचास हजार टन से ऊपर पहुंच गया। इसके बाद नवंबर में चौंतीस हजार टन एवं दिसंबर में दस हजार टन चना मंगाया गया। जहां तक राजमा का सवाल है तो इसका आयात भी अप्रैल दिसंबर 2023 के नौ महीनों में बढ़कर इक्यानवे हजार दो सौ तिहत्तर टन पर पहुंच गया, जो वर्ष 2022 की समान अवधि के आयात इकसठ हजार चौंतीस टन से ज्यादा मगर वर्ष 2021 के इन्हीं महीनों के आयात सत्तानवे हजार पचास टन से कम रहा। प्राप्त आंकड़ों के अनुसार चालू वित्त वर्ष के दौरान अप्रैल 2023 में सात हजार दो सौ इक्यावन टन, मई में बारह हजार बारह टन, जून में नौ हजार चार सौ पैंतालीस टन, जुलाई में छः हजार सोलह टन, अगस्त में सात हजार नौ सौ छिहत्तर टन, सितंबर में सात हजार एक सौ तिरसठ टन तथा अक्टूबर में ग्यारह हजार नौ सौ बयासी टन राजमा का आयात हुआ, जबकि नवंबर में सत्रह हजार छः सौ तिहत्तर टन तथा दिसंबर 2023 में ग्यारह हजार सात सौ पचपन टन का आयात होने का अनुमान है। भारत में राजमा का आयात वित्त वर्ष 2022 से 23 की पूरी अवधि अप्रैल से मार्च में बयासी हजार सात सौ छत्तीस टन, 2021 से 22 में एक लाख सैंतीस हजार नौ सौ अड़तीस टन, 2020 से 21 में एक लाख छः हजार तीन सौ बासठ टन तथा 2019 से 20 में एक लाख चौदह हजार नौ सौ पैंतीस टन दर्ज किया गया था। अभी जनवरी मार्च 2024 का आयात आंकड़ा सामने आना बाकी है, लेकिन इतना अवश्य है कि कुल आयात एक लाख टन से ऊपर पहुंच जाएगा। Bureau report, Market Times TV.